स्वागत है आपके अपने चैनल ऑन स्टडी क्लास पर। मैं आज economics पेपर सिक्स का question answer बताने वाला हूँ पार्ट थ्री का। तो देखेंगे कि आज का पहला जो क्वेश्चन है वो है audhogik kranti से आप क्या समझते हैं। Audhogik kranti सर्वप्रथम ब्रिटेन में ही क्यों हुई? क्लियर? या audhogik kranti क्या है, इंग्लैंड में हुई audhogik kranti के कारणों की विवेचना करें। तो देखिए audhogik kranti जो है वो तो समझ रहे हैं कि उद्योग के लिए क्रांति करना, और यह सबसे पहले इंग्लैंड में ही हुआ था। तो आखिर पूछ रहा है कि आखिर ऐसा क्यों हुआ कि इंग्लैंड में ही ये जो है ब्रिटेन में ही हुआ या इंग्लैंड में ही हुआ। तो चलिए हम लोग इस पर विशेष ध्यान देते हैं, आप लोगों को पढ़ने की ज़रूरत है, इसको ध्यान में रखने की ज़रूरत है। तो आप इसका जवाब देखेंगे कि अठारहवीं शताब्दी के मध्य तक ब्रिटेन मुख्य रूप से कृषि प्रधान देश था, जैसे कि भारत। उद्योग अत्यंत विकसित स्थिति में थे, मतलब अविकसित स्थिति में थे, यानी कि विकास नहीं था, इस तरह से थे। किंतु अठारहवीं और उन्नीसवीं शताब्दी की क्रांति ने पुराने औद्योगिक ढंग में एक महान परिवर्तन ला दिया। यह इंग्लैंड में उद्योग की सभी शाखाओं से उत्पन्न हुई। इसी परिवर्तन को audhogik kranti के नाम से जाना जाता है। सत्रहवीं या अठारहवीं शताब्दी में पूर्व से पूर्व घरेलू उद्योग धंधों के तरीके पर घर में ही हाथ से बनी वस्तुएं तैयार की जाती थी और इस प्रकार उनमें थोड़ी पूंजी की आवश्यकता होती थी, परंतु audhogik kranti के कारण बड़ी पूंजी की सहायता से बड़े-बड़े कारखानों में चीज़ें मशीनों द्वारा तैयार होने लगी। संक्षेप में audhogik kranti ने तीन वस्तुएं पैदा की, पहली कारखाने, दूसरी बड़े-बड़े औद्योगिक नगर और तीसरी पूंजीपति वर्ग यानी कि धनवान। इस प्रकार संक्षेप में audhogik kranti उस परिवर्तन को कहते हैं जो घर घरेलू यानी कि उद्योगों के बदले कार, कारखाने और हाथ के बजाय मशीन से काम के रूप में हुआ है। इन सब का सामाजिक जीवन पर गहरा प्रभाव पड़ा है। लोगों के आर्थिक तथा सामाजिक जीवन में एक महान परिवर्तन हुआ है। इस प्रकार अंततोगत्वा audhogik kranti उस परिवर्तन के समूह को कहते हैं जो अठारहवीं शताब्दी सदी में यंत्र द्वारा बनाए जाने वाले सामानों, कपड़ा, लोहा, स्टील आदि के उत्पादन की विधियों में हुई है। दस्तकारी के स्थान पर वैज्ञानिक अनुसंधान के परिणाम स्वरूप जब कारखानों का जन्म हुआ और उत्पादन में वृद्धि हुई, तब इसे audhogik kranti और इस युग को audhogik kranti का युग कहा जाने लगा। महान इतिहासकार रिकर के अनुसार जो दिया हुआ है दस्तकारी के स्थान पर वाष्प यंत्रों द्वारा चलित उत्पादक और या यातायात की प्रक्रिया में सामान्य रूप से परिवर्तन लाना ही audhogik kranti थी। Audhogik kranti इंग्लैंड में ही क्यों हुई? तो यह प्रश्न उठाना स्वाभाविक है कि यह audhogik kranti इंग्लैंड में ही क्यों हुई। यद्यपि अठारहवीं शताब्दी में यूरोप में फ्रांस प्रमुख देश था जो इंग्लैंड से उन दिनों काफ़ी बढ़ा हुआ था, फिर भी फ्रांस या यूरोप के अन्य दूसरे देश में यह audhogik kranti न होकर सर्वप्रथम इंग्लैंड में ही हुई। उत्तर उत्तर आसान है, क्या है? जिस पर जिस प्रकार अठारहवीं शताब्दी में राजनीतिक क्रांति के समय उत्पाद उपादान फ्रांस में मौजूद थे, उसी प्रकार इंग्लैंड में भी दूसरे देश की अपेक्षा audhogik kranti के सभी उपादान एक साथ मौजूद थे, जिसके चलते audhogik kranti सर्वप्रथम इंग्लैंड में ही हुई। क्लियर? अगला जो है audhogik kranti के कारण क्या क्या थे? तो इतिहासकारों में पर्याप्त मतभेद है कि audhogik kranti का आरंभ यानी कि प्रारंभ कब और कैसे हुआ। अठारहवीं शताब्दी के मध्य तक बहुत से व्यवसायों में हस्तकला का ही प्रयोग होता था। शिल्पकार अपने हाथों से सुंदर सुंदर चीज़ें तैयार करते थे। वस्तुतः क्रांति की तैयारी अप्रत्यक्ष रूप से बहुत पहले से ही हो रही है और उसके अनेक कारण थे, जिसमें निम्नलिखित प्रमुख कारण है भौगोलिक खोज। पहला कारण, पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दियों में अनेक भौगोलिक खोजें हुई, जिनके फलस्वरूप भारत तथा अमेरिका में यूरोपीय जातियों के व्यापारिक अड्डे स्थापित हुए। धीरे धीरे वहाँ उपनिवेशों की स्थापना हुई। उपनिवेशों के बाजार पर यूरोपीय जातियों का प्रभाव का प्रभुत्व कायम हो गया। फलतः यूरोपीय वस्तुओं की मांग बढ़ने लगी। इस मांग की पूर्ति के लिए उत्पादन में वृद्धि आवश्यक हो गई। उत्पादन में वृद्धि हेतु नए नए तरीकों की खोज हुई, जिससे audhogik kranti की और भी ज़्यादा प्रोत्साहन मिला। अगला जो पॉइंट है वह है आवश्यक पृष्ठभूमि का अस्तित्व। किसी भी देश में audhogik kranti होने के लिए चार बातें आवश्यक होती है: पूंजी और कुशलता, विस्तृत बाजार क्षेत्र, विकासोन्मुख उद्योग एवं आंतरिक तथा राजनीतिक शांति। अठारहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में इंग्लैंड में सौभाग्यवश ये सभी बातें उपलब्ध थी। इंग्लैंड में उस आवश्यक पृष्ठभूमि का निर्माण हो चुका था जिसके आधार पर कोई भी audhogik kranti सफल हो सकती थी। सूती और ऊनी वस्त्र उद्योग विकास विकसित अवस्थाओं में थे। पूंजीवाद की शुरुआत हो, हो मतलब हो गई थी। यूरोपीय देशों तथा उपनिवेशों के साथ निर्यात बाजार उन्नत था तथा विदेशी व्यापार उन्हें अच्छा अनुभव था और देश में राजनीतिक शांति विद्यमान थी। इस परिस्थितियों में स्वाभाविक है कि इंग्लैंड में audhogik kranti क्या श्री गणेश हुआ। अगला जो पॉइंट है वह है राजनीति एवं वित्तीय स्थायित्व। वालपोल की विवेकपूर्ण नीति से इंग्लैंड को न केवल राजनीतिक शांति मिली बल्कि वित्तीय स्थायित्व भी प्राप्त हुई और इसलिए अंग्रेज बड़े बड़े उद्योगों में भारी भारी मात्रा में पूंजी लगाने में कभी भी नहीं हिचकिचाए। अगला जो पॉइंट है वह है बाह्य आक्रमण से मुक्ति। अपनी विशिष्ट अपनी विशिष्ट भौगोलिक स्थिति के फलस्वरूप अन्य यूरोपीय देशों की अपेक्षा इंग्लैंड बाह्य आक्रमण से सबसे अधिक मुक्त रहा है। अठारहवीं शताब्दी में इंग्लैंड ने अनेक युद्धों में भाग लिया, लेकिन ये युद्ध ब्रिटिश भूमि पर नहीं लड़े गए थे। अतः इंग्लैंड युद्ध जनित हानियों से बहुत कुछ बचा रहा, जिससे औद्योगिक विकास में उसके बड़ी सहायता मिली। अगला जो पॉइंट है वह है व्यक्तिगत स्वतंत्रता। अन्य देशों में व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अभाव में औद्योगिक प्रगति नहीं हो सकी, लेकिन इंग्लैंड में व्यक्तिगत स्वतंत्रता होने से देशवासियों की इच्छा अनुसार उद्योग धंधे अपना अपनाने की प्रेरणा मिली। यूरोप के बहुत से देशों में दास प्रथा उन्नीसवीं शताब्दी के अधिकांश समय तक चलती रही। अतः तंग आकर बड़ी संख्या में लोगों ने इंग्लैंड में बसकर audhogik kranti में योग दिया। इस विचारधारा ने इंग्लैंड में audhogik kranti का मार्ग प्रशस्त कर दिया। अगला जो पॉइंट है वह पूंजी का सीमित संचय, मतलब पूंजी बहुत ज़्यादा संचय कर चुके थे। पूंजी के अभाव में औद्योगिकरण नहीं हो सकता। तत्कालीन युग में ब्रिटेन में परिस्थिति की पूंजी संग्रह के पक्ष में ही थी। उन व्यवसाय तथा निर्यात व्यापार के फलस्वरूप ब्रिटिश व्यापारियों के पास धन का प्रचुर संचय हो रहा था। सत्रहवीं और अठारहवीं शताब्दी में भारत तथा अन्य उपनिवेशों के साथ व्यापार के द्वारा इंग्लैंड में नैतिक अनैतिक सभी तरीके से विपुल धन कमाया। अगला जो पॉइंट है वह प्राकृतिक साधनों की प्रचुरता। इंग्लैंड प्राकृतिक साधनों की दृष्टि से बड़ा ही धनी था। औद्योगिक विकास के लिए आवश्यक कोय कोयला और लोहा इंग्लैंड में भारी मात्रा में उपलब्ध था। यही नहीं, इन दोनों खनिज पदार्थों के खाने भी पास पास ही थी, अतः यातायात संबंधी विशेष कठिनाई भी पैदा नहीं हुई और कारखाने में भी आसानी से स्थापित कारखाने भी हो गया। ये कारखाने audhogik kranti के विशिष्ट अंग बन गए। अगला जो पॉइंट है वह है वह है कारी मसे की कुशलता, यानी कारीगरों की जो कुशलता है वो।
इंग्लैंड के पास कुशल, योग्य और प्रशिक्षित श्रमिक की कमी नहीं थी। उनकी कार्य क्षमता भी काफ़ी बढ़ी हुई थी। इसके अतिरिक्त अतिरिक्त उस समय यूरोप में अन्य देशों की आंतरिक अशांति से घबरा कर भी बहुत से कुशल श्रमिक भागकर इंग्लैंड आ गए। कुशल श्रमिक के लिए एक स्थान पर एकत्रित हो जाने से इंग्लैंड में नए नए आविष्कार संपन्न हुए और वहाँ audhogik kranti का अगुवा बन गया, बन सका। अगला जो है, बढ़ती हुई मांग किंतु श्रम का अभाव। ठीक, तत्कालीन परिस्थितियों में इंग्लैंड में निरंतर बढ़ते हुए व्यापार उद्योग के लिए श्रमिकों की भारी कमी थी। अतः यंत्रों के अधिकाधिक अधिकाधिक आविष्कार अधिकाधिक आविष्कार और प्रयोग को प्रोत्साहन मिला। उद्योग एवं व्यापार की बढ़ती हुई श्रम की मांग की पूर्ति यंत्रीकरण द्वारा अधिकाधिक उत्पादन कर, करके ही की जा सकती थी और हुआ भी यही। सामूह सामूहिक शक्ति। मध्य युग में अंतर अंतर्राष्ट्रीय व्यापार तथा राजनीतिक स्वतंत्रता के रक्षा के लिए सुव्यवस्थित सामुद्रिक है, सॉरी, यह समुद्रिक शक्ति का होना आवश्यक था। क्या और इंग्लैंड इस क्षेत्र में उस समय के लगभग सभी देशों से बढ़ा चढ़ा था। इंग्लैंड का व्यापारिक प्रभुत्व इसी समुद्रिक शक्ति की देन था, जिसके कारण यह औद्योगिकरण तेजी से हो सका। वैज्ञानिक प्रगति क्या है? इंग्लैंड में audhogik kranti के सर्वप्रथम आने का एक महत्वपूर्ण कारण था कि 18वीं शताब्दी में वहाँ अनेक प्रमुख वैज्ञानिक हुए, जिन्होंने अपने नए नए आविष्कारों से उत्पादन प्रणाली में क्रांतिकारी परिवर्तन उपस्थित कर दिए। इंग्लैंड के व्यापारियों और उद्योगपतियों ने इन आविष्कारकों का पूरा लाभ उठाया। अगला जो पॉइंट है वह है संगठन की कुशलता। संगठन उत्पादन का एक आवश्यक अंग है जिस पर व्यापार और उद्योग की सफलता निर्भर होती है। ब्रिटिश व्यापारियों ने अपनी संगठन योग्यता के बल पर अपने अतिरिक्त उत्पादन को विश्व के बाजारों में अच्छे ढंग से खपाया और इस तरह अपने औद्योगिक विकास का मार्ग प्रशस्त किया। अगला जो पॉइंट है वह है सरकारी नीति। इंग्लैंड की सरकार ने भी ऐसी नीति अपनाई जिससे देश में audhogik kranti का वातावरण बना। इंग्लैंड में अन्य यूरोपीय देशों की तरह विभिन्न प्रकार के स्थानीय कर नहीं लगाए गए। सरकार की यह नीति रही कि ब्रिटेन निवासी देश में निर्मित वस्तुओं का ही यथासंभव उपयोग करें। इसी दृष्टि से विदेशों द्वारा निर्मित अनेक वस्तुओं के आयात और इंग्लैंड द्वारा कच्चे पदार्थों के निर्यात पर रोक लगा दी गई। भारतीय वस्त्र के आयात पर प्रतिबंध लगाने से इंग्लैंड में सूती वस्त्र उद्योग तेजी से पनपा। वालपोल से ने टटकर नीति में अपने लाभकारी परिवर्तन किए और विदेशी वस्तुओं पर ऊंची दर से कर लगाए गए। व्यापारिक क्षेत्रों का विकास हुआ और विस्तार होने पर मुक्ति व्यापार नीति अपनाई गई तथा आयात निर्यात पर से प्रतिबंध हटा लिए गए। इस प्रकार औद्योगिक विकास को गति देने में सरकारी नीति में आवश्यकता अनुसार परिवर्तन किए जा रहे थे। इसी प्रकार उपयुक्त सभी कारणों से सम्मिलित प्रभाव से अन्य देशों की तुलना में इंग्लैंड ही audhogik kranti का अगुआ बना। 18वीं शताब्दी के अंतिम दशक में इंग्लैंड में इस क्रांति का सूत्रपात हुआ और अगले 70 वर्षों में इसने कृषि प्रधान इंग्लैंड को महान औद्योगिक राष्ट्र के रूप में परिवर्तन कर दिया, यानी परिवर्तित कर दिया। तो देख रहे हैं कि 70 वर्ष लगे और उससे न जाने कई वर्ष पहले से ही ये सिस्टम चल रहा था कि औद्योगिक हो। तो इस तरह से आप लोगों ने जाना कि इंग्लैंड में किस तरह से सबसे पहले audhogik kranti हुआ, उनका क्या कारण था, क्यों था, तो आप लोग देख लिए। तो इस तरह से आप अगर सुनते भी हैं तो आप लोग बहुत अच्छा से ध्यान में रख सकते हैं। तो फिर मिलेंगे आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप लोग अच्छे पढ़ाई कीजिए। Thank you for watching.